जैहें इन future gadgets कैसे हैं आप सब लोग आई हो पाल आर्वेल दोस्तों PPDT challenge का आज हमारा 11th story है और इसके picture पे जब आप clearly देख रहे हैं तो आप देख पारें कि एक office के अंदर एक बंदा बेठा हुआ है कही ने कही उसके सामने या तो newspaper है या फिर कोई important document है जिसको वो carefully read कर रहा है और उसी दोरान वो बंदा जो है टेलीफोन पर conversation कर रहा है पाचीत कर रहा है तो आपको अपने PPDT के अंदर इन बातों को जरूर सामिल करना है कि बंदा office में बेठा है office कोई सा भी हो सकता है क्योंकि यहाँ पर कहीं भी हमें कोई indication नहीं दिख रहा है कि यह जो है development authority का office है railway का office है या फिर यह metro का office है किसी bank का office है यह कुछ भी हो सकता है बट हाँ somethings are very clear कि इस बंदे के सामने न्यूस पेपर या फिर document निमा कोई चीज है और उसके साथ साथे telephone पर बातचीत कर रहा है तो अब इससे relevant क्या story आप बना सकते हो आप लोगों ने क्या stories बनाई कुछ बच्चों के NXR आप सीव stories को read कर रहे हो आपनी story नहीं बता रहे हो भाई मैं आपकी stories read कर रहा हूँ और उसके बता भी रहा हूँ कि किस बन्दे की story में किसने क्या line लिखी है उस line का क्या impact है तो आइए discuss करते हैं आप लोगों की लिखी हुई stories को और हमारे सामने सबसे पहले दमोड नाम से जो बच्चा है उसकी story है इसमें कहेरे राके is joined the railway as in staff head after clearing the examination of railway group A one day while he was on his duty he got a call from unknown person that he was informing him regarding railway broken train and he dropped the call Rakesh suddenly made a call to nearby junction asked for checking whether correct or wrong he is found correct he sent the workers there and fixed that within some time seeing this action by Rakesh towards his duty he was praised and asked for promotion by the head of that particular station master अब बच्चों यहाँ पर ध्यान दो इस बच्चे ने the mode के नाम से इसके आइडियो इस बच्चे ने क्या-क्या गलती किये पहली गलती जो की है वो ये कि आपको चलो ठीके information मिली थी तो आपने informer को यहाँ पर एना गड़े में डाल दिया है informer ने अगर phone किया था definitely उसने इसी mindset के साथ phone किया होगा कि कुछ गड़बढ है तो पूरी बात बतलाए बिना phone नहीं रखेगा आपने कहा कि उसने suddenly जो है call को drop कर दिया और drop the call कर दिया तो इसका मतलब आपकी नजर में वो बंदा जो है villain बन गया कोण जिसने आपको inform किया पहली बात दूसरी बात कि चलो information मिल गई थी कि कुछ गड़बढ हो गया यह train broken है train broken है कि track broke है यह आप में थोखा clearly लिखा नहीं आपे उसके बाद में जब वो broken train या broken track की आपको information मिली तो आपने उस track को सुधारने के लिए क्या किया किया क्योंकि आप तो hero हो आप क्या head आप क्या staff head हो वहाँ पर तो staff head की क्या जिम्मेदारी है उसने वो track जो broken था उसको improve के से किया वो आपको बतलाना पड़ेगा action part missing है और तीसरी बात कि बिना action करें आपने वहाँ पर सब कुछ सही करा दिया और उसके बाद में फिर आप यहाँ पर reward लेने बैठे हो आप कहा रहे हो कि उसको promotion मिल गया भाई आपकी duty थी चीजों को सही रखना सारी चीजों को operational रखना अगर उसमें कुछ गडबढ हुआ तो आपका responsibility था आपको salary उसी चीज की मिल रही है कि आप चीज खराब होगी गडबढ होगी तो उसको सही करोगी इसमें promotion की बात कहां से आ गई तो इस बज़े से story जो है इसको improvement की और ज़र रहत है इसको improve कीज़े डेफिनिटली आप और अच्छा कर सकते हो चलो अब हम देखते हैं ये जो बंदा है rock star के नाम से खतरनाक rock star देख रहा है मुझे mobile में इसका photo और जब मैं देख पा रहा हूँ from the given picture I perceived one male character age about 30 mood is positive चलो बहुत बढ़िया ये सब साही लिखा है Mr. Raghav was a senior scientist of Indian Metrological Department in Dehradun Dehradun में Indian Metrological Department का senior scientist था, he noticed the weather graph a cloudburst containing heavy water was coming towards the mountain by eastern disturbance, the cloud burst was about to hit the Gharwal region, Mr. Raghav immediately informed the local authorities of the region for take legal actions legal or illegal का क्या है appropriate actions यहां वर्ड आना चाहिए and to free up the space of valley, he he, उसने क्या क्या he also informed the news channels to aware the people so they can make themselves pre-planned informed NSG for planning NSG कहां से आगी इसमे and plotting to prevent the casualties, medical rescue and availability of food in disaster by all these efforts everything remains under control by avoiding the measures register, Mr. Raghav was satisfied with his work तो ध्यान से देखो यहां पर फोन पर बन्दा बात कर रहा है सामने उसके पेपर है फोन पर किससे बात कर रहा है चलो ठीक है, वो इन्फार्म कर रहा है लोग को अवेर कर रहा है आप देखो आपने कितने wishful story बना है इसमें एकदम सारा imagination कर दिया है जबकि वहां इससे कोई heavy rainfall टाइप से कुछ दिखने रहे तो आप simple भासा में simple story लिखो बिटा ये सब इतना सब कुछ की medical rescue के लिए उसने availability कर दिया है चैलेंज को ठीक से handle करा और cloud bus जैसी कोई चीज नहीं दिखने इतना wishful क्यों लिख रहे है उसको आप कुछ भी लिखो उसको वो बंदा है किसी company में जो है वो stock manager है उसकी company में stock की बड़ा एकधम systematic को काम करता था जब उसके authorities ने पूछा वह stock की cash थी उसने एक धम पूरा चुकिए उसके बास सारा systematic था उसने जो अपने जो है boss को पूरा phone पर बता दिया इस इस चीज का इतना इतना stock है हम इतना time तक आरसानी से काम कर सकते हैं क्या बुराई है आप इतना wishful लेकर के जा रहे हैं उसको तो घड़ पड़े चलो next story को समझते हैं सुनते हैं ये वसादी स्रीवन निवास का जो है story है इस story में वसादी क्या करें सुमन 29 years old principal of Adams public school at Gurdaspur one day got a call from his student parents that it was a long time after school the children did not reach the home he told them not to be afraid and he started inquiry of the children he asked his class teacher about the children and told him to find and also inform the watchman of the school for the same after he inquired his friends then he found the children are in his friend home after that सुमन called back to parents informed same hearing this parents happy and thanked सुमन अब यहां से देखो parents generally phone किसको करते हैं जो आपके coordinator होते हैं उनको phone करते हैं प्रिंसिबल्स आपके पास तो इतना डायम है नहीं कि वो सब ये बच्चा missing उसकी बात करेंगे फिर inquired his friends then he found children आ रहें तो प्रिंसिबल्स आपने क्या किया बच्चे के friends के घर पर phone लगाया है मतलब थोड़ा समझ यह बात को आप इसमें क्या करते हैं बच्चा घर नहीं पहुचा मतलब बच्चे को हम negative side पर ले करके जा रहें आपको अगर school की story यहां पर दिखती है आप school के class teacher बना दो class teacher जो है बच्चों के parents से बातचीत कर रहे है जो teacher है teacher अच्छा पढ़ाते थे class में तो अच्छा पढ़ाते थे उनके subject में भी अच्छा थे इसकी घर पे क्या activities है और कुछ अगर आपको problem हो मुझे बताइए मैं improve करूँगा सुधारने की कोशिस करूँगा एकदम सारी चीज के सपर जाती ट्रेक पर जाती बट यहां पर भी इस story को भी थोड़ा और improve करने की जुरत है आईए आपकी last story हम लोग देखते हैं जर्नी विद शिवेंदर भाई ने क्या लिखा है हाला कि इस story नहीं छोटी लिखिये पर देखने हैं क्या लिखा है रमेश 28, he was D.E.O. posted in Bind MP चलो MP वाले बच्चे के story है one day he was called to the subordinate staff to check all government school in his district he was collected all the documents required like accredited following the government schemes midday meal he and his team visit the school surprise check and check all facilities to give their students रमेश चेक lots of school they are satisfied education good for district area and appreciate to all the principal of the staff तो जर्नी विशिवेंदर भाई आपको क्या गरना है देखो ये D.E.O. साभी district education officer साभी कोई एक particular task को ले करके एक बार आदमी चाहता है समझना बात को ध्यान से सबोस गर्मी जाता है तो आपने देखा कि हमारे जो government school से उनके अंदर जो है proper drinking water की facility है या फिर नहीं है fire safety के equipment है या नहीं है आप समझो बात को एक ही बार में सारा रगडम पट्टी करेगा ना कुछ जंक से हो पाएगा ना कुछ जाच पाएगा और किस की school का करेगा क्या क्या करेगा संभाव नहीं है आप समझे ध्यान से एक systematic task दीजिए उस systematic task को proper action के through solve कराईए अगर आप लोगों ने मेरी पीपीडिटी के जो दूसरे वीडियोस डले वे आप बच्चो ध्यान से सुनो आप में से ऐसे बच्चे जो इन रिव्यूस स्टोरी वाले वीडियोस को देख रहे हैं तो आप लोग मेरे उन वीडियोस को भी देखे जिन में मैं अपना पिक्चर और अपनी खुद की स्टोरी लेकर के आया हूँ आप जब उन वीडियोस को देखोगे आपको आईडिया मिल जाएगा और PPDT अगर आपने अच्छा लिखा तो आपका टेट एगदम सही चले जाएगा तो आप जो ना ऐसे होच-पोच करने की चीज़ों कोशिस मत करजिए सर्टेन एम सामने रखे कि उद्देश्य क्या है स्कूल को विजिट करने का समझ में आया तो उससे क्या होगा कि आप अपने टास्कों कंप्लीट करा पाएंगे यह राज है बढ़ियां बच्चा है प्लानिंग मेप फार हाउस चलो वेरी गुड हाँ यह भी हो सकता है यह बंदा है वो इंजीनियर है यह बंदा कि अपने पास की ट्राइंग रखे तो वो बंदा जोए अपने पास उसके ड्राइंग रखेड़ उसरे अपने अपनुपन करने के साथ जो है उसको टेलीफोनिकली ग्राइड करता है कि आप अब इस बंच भी तेलिफोनरीकर समझ लो उसके बाद में साम तक मेरा विजिट ही है आपकी साइट की तरफ, मैं साम को साइट पर आऊँगा और आपको अच्छे समझा दूगा, आप समझे, टास्क भी आ गया, यानिक एक तरह से प्रॉब्लम भी सामने आ गया, प्रॉब्लम भी सुल्जा दिया, और काम भी अच्छे से हो गया, किसी का नुकसान भी नहीं हुआ, अब यह सवाज की इस्टोरी पढ़ लेते, तो Rohit has completed his degree of B.Ark and opened his office by seeing his work on Instagram account, a client approaches him to build his house, Rohit asked all details to start preparing floor plan like size of land, location, directions, the desire of what house should look like and noted down the details, he later gave him date and time to meet, after making the map of house, client left satisfied with the map and now Rohit explains him the plan to proceed further and also advise him the companies from construction of house, ठीक है, तो यह अच्छी स्टोरी लिखी इसीने, दूसरी स्टोरी भी लिखने ही कोशिस की, यह स्राज बड़ा कलाकार है, शायद मेरा ही बच्चा दिखता है मुझे, तो हलागे आप सभी मेरे बच्चे हो, तो अच्छी स्टोरी है, और थो आस बहुत प्लानिंग के तहर लिखेगा, तो बढ़ियां एकदम सांदार स्टोरी हो सकती है, तो दोस्तों, यह था हमारे आज के PPDT Challenge के पिक्चर पर आपके थ्रू लिखी हुई स्टोरीस का डिस्कशन, इसी तरह से और खूब लिखते रहिए, पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, डेफिनेटली, आपका रिकमेंडेशन ही मेरा इल्टीमेट एम है, और आपको लगता है, कि यहां आकर के आफ्लान प्रेपर करना है मेरे गाइडेंस में, मैं अवेलेबल हूँ, अभी के बच्चे जोगे है, उनके फीडबेक, उनके रिव्यूज आपने देखे सुने होंगे, बच्चा खुब संतुष्ट है, क्योंकि उस लेवल की प्रेपरेशन हम लोगों के द्वारा कराए जा रही है, तो वीड